दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं क्या paytm की मदद से घर बैठे अपना फ्री में क्रेडिट कार्ड कैसे बनाएंगे। दोस्तों, paytm ऐप की मदद से आप इजीली अपना क्रेडिट कार्ड बना सकते हैं। अभी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे paytm आपको दो क्रेडिट कार्ड ऑफर करता है। दोस्तों, एक क्रेडिट कार्ड इन्होंने एसबीआई के साथ मिलकर बनाया, जो रुपे कार्ड है, अभी आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। और दूसरा कार्ड दोस्तों इन्होंने hdfc bank के साथ टाई अप करके बनाया है, तो उसका स्क्रीनशॉट भी अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दो क्रेडिट कार्ड आपको यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं, तो दो में से एक कोई भी क्रेडिट कार्ड आप इजीली बना सकते हैं। तो मैंने ज्यादातर केसों में देखा है इस तरीके की यहाँ पे एरर आ जाती है और उनका कार्ड यहाँ पे डिक्लाइंड हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपका भी कार्ड यहाँ पे बार बार डिक्लाइंड हो रहा है तो दोस्तों इसके लिए आपको एक काम करना होगा, आपको यहाँ पे कोशिश करनी होगी कि आप paytm के अंदर ज्यादा से ज्यादा ट्रांजेक्शन करें। अभी ज्यादा से ज्यादा आपको ट्रांजेक्शन क्यों करनी है, तो दोस्तों जो भी आप खर्चे करते हैं उसको paytm यहाँ पे ट्रैक करता है। अगर आपका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा रहा तो ईजिली आपको ये क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। अभी देखिए मैं ये क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने वाला हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी जितनी भी ट्रांजेक्शन हो रही थी, दो दिन पहले मैंने एक ट्रांजेक्शन किया था डी मार्ट के अंदर, यहाँ पे और एक ट्रांजेक्शन हुआ। अभी मेरी जितनी भी ट्रांजेक्शन थी जैसे फोन पे के अंदर, मोई के अंदर, जितने भी अदर प्लेटफॉर्म में यूज कर रहा था दोस्तों वो सारे मैंने बंद कर दिए। तो दोस्तों सारी मैं अपनी ट्रांजेक्शन कर रहा हूँ paytm के ऊपर। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं दस हजार रुपए, यहाँ पे आप देख सकते हैं सत्रह हजार रुपए। तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से आप अपनी ट्रांजेक्शन को यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे, ये सिर्फ आपको दो से तीन महीने करना है। इसके बाद आप देखेंगे जब आप इस कार्ड को अप्लाई करेंगे तो आपका फर्स्ट टाइम के अंदर ये कार्ड अप्रूव हो जाएगा। और आप इसको बिना paytm यूज करें डायरेक्ट ही अप्लाई करेंगे तो चांसेस है कि आपका कार्ड यहाँ पे डिक्लाइन भी हो जाए। तो दोस्तों अभी हम लोग समझ लेते हैं कि कार्ड हमको कहाँ दिखेगा, इस कार्ड को हमको कैसे अप्लाई करना और इस कार्ड के हमको बेनिफिट क्या-क्या मिलने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने अपना paytm ऐप ओपन कर लिया। अभी आप देख सकते हैं हमारे लिए SBI रुपे कार्ड अप्रूव नहीं है, हमारे लिए यहाँ पे शो कर रहा है hdfc bank का paytm कार्ड। तो hdfc और paytm ने मिलके दोनों ने यहाँ पे एक ज्वाइंट वेंचर करके इन्होंने कार्ड बनाया paytm hdfc credit card. दोस्तों ये कार्ड फ्री है और अभी आप इस कार्ड को अप्लाई करते हैं और आपका कार्ड यहाँ पे अप्रूव हो जाता है। पे आपको पचास हजार रुपए तक के बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे। तो बेनिफिट क्या है, आपको इस कार्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको सारे बेनिफिट यहाँ पे ये शो कर देगा। इसका जो ज्वाइनिंग फीस है बिल्कुल जीरो है, यानी आप क्रेडिट कार्ड लेंगे तो आपको कोई भी इसके पैसे नहीं देने होंगे। दूसरा यहाँ तीन परसेंट का कैशबैक है। तीन परसेंट का कैशबैक कहाँ पे मिल रहा है, तो आपको मूवी रिचार्ज या paytm के अंदर कोई भी आप वर्क करेंगे तो तीन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। दो परसेंट का कैशबैक आपको मिलेगा अदर प्लेटफॉर्म अगर आप यूज करते हैं, जैसे कि आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट इस तरह के प्लेटफॉर्म यूज करेंगे तो दो परसेंट मिलेगा। रिटेल आउटलेट के ऊपर आप यहाँ पे जाएंगे, जैसे आपका डीमार्ट हो गया, रिलायंस हो गया या बिग बाजार हो गया, इस टाइप के अगर रिटेल आउटलेट के ऊपर आ जाएंगे तो यहाँ पे एक परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा। यहाँ पे आपको एक गिफ्ट का वाउचर भी मिलेगा दोस्तों, इसको आप यूज कर सकते हैं paytm के ऊपर, फ्लिपकार्ट के ऊपर। का नाइका हो गया, सोनी हो गया, जोमेटो हो गया, मंत्रा हो गया, तो ये ऑफर आपको पचास हजार रुपए तक के यहाँ पे इंक्लूड है। कि और एक बेनिफिट मिल रहा है, जैसे कि यहाँ पे अगर आप तीस हजार रुपए नब्बे दिन के अंदर यहाँ पे खर्चा कर लेते, आपको कोई भी पैसा यहाँ पे नहीं देना। दूसरा यहाँ पे देखिए जीरो रिन्यूअल फी, अगर आप बारह महीने के अंदर पचास हजार रुपए खर्च कर लेते तो आपको कोई भी इस कार्ड भी नहीं देना और यहाँ पे आपको एडिशनल 5% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप इसको paytm के अंदर यूज करते हैं। तो इस कार्ड के आपको मल्टीपल बेनिफिट देखने को मिल जाएंगे। अभी इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आएगा अप्लाई नाउ का, आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। तो यहाँ पे आपको अपना पेन नंबर देना है। यहाँ पे आपके पेन नंबर पे जो भी आपका फुल नेम रहेगा वो फुल नेम भरेंगे। यहाँ पे आप दो पे इसे चेक बॉक्स कर देंगे। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कंफर्म, आपको कंफर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे तो paytm के साथ जो भी मोबाइल नंबर आपका लिंक रहेगा उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन से वेरीफाई, आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी हमको आ चुका है, ओटीपी डाल दिया। हम एक बार वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप वेरीफाई के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी भरेंगे, यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा वो भरेंगे। यहाँ पे अपना जेंडर चुनेंगे, मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल, अदर कोई जेंडर है तो अदर के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऑक्यूपेशन डिटेल, यानी आप क्या काम करते हैं और आपकी इनकम कैसे होती है। अगर आप एक सैलरी पर्सन है तो सैलरीड, अगर आप एक सेल्फ एम्प्लॉयज है तो सेल्फ एम्प्लॉयज के ऊपर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे आपको ऐसे डिटेल्स भर देनी, जो भी आप कंपनी में काम करते हैं उसका नाम भरेंगे, किस पोस्ट के ऊपर आप काम करते हैं यहाँ पे आप वो भरेंगे। ऑक्यूपेशन डिटेल्स भरने के बाद आपको अपने घर का एड्रेस देना होगा। तो यहाँ पे प्लस वाले आइकन के ऊपर आप क्लिक करेंगे, जो भी आपके घर का एड्रेस रहेगा वो यहाँ पे भरेंगे और सेव करंट एड्रेस के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पे अपने घर का पिन कोड भरेंगे, यहाँ पे एड्रेस भरेंगे, यहाँ पे लोकेलिटी भरेंगे। आपके घर के नजदीक कोई लैंडमार्क है जैसे स्कूल, मंदिर या कोई ऐसी चीज जिसको सभी जानते हैं वो यहाँ पे भरेंगे। अपना सिटी भरेंगे, स्टेट भरेंगे। नीचे एक ऑप्शन है सेव करंट रेजिडेंस एड्रेस, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना करंट एड्रेस डिटेल्स भर दी है। यहाँ पे सेव करंट रेजिडेंस एड्रेस के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना एड्रेस सेव करेंगे यहाँ पे आपका एड्रेस आ जाएगा। आपको पेज को थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करना है। पेज स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको बताना होगा कि जो एड्रेस आपने दिया है वही एड्रेस आपके आधार कार्ड में है, तो हमारा आधार में है तो आप येस करेंगे, और नहीं है तो यहाँ पे आप नो करेंगे। यहाँ पे आपको बताना होगा कि जो रेजिडेंस टाइप है वो आपका किस टाइप का है, आप फैमिली ओन करती है, आप खुद करते हैं या रेंट से रहते हैं, जो भी आपका रहेगा वो यहाँ आप चुनेंगे। तो यहाँ पे देखिए फैमिली का है तो हमने फैमिली के ऊपर क्लिक कर दिया। आप नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, नीचे एक ऑप्शन है सबमिट, आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आपकी प्रोफाइल को चेक करेगा। आपको यहाँ पे कुछ देर वेट करना है, पेज को स्किप या रिफ्रेश ना करें, आपका एप्लीकेशन यहाँ पे डिक्लाइंड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए चेक हो गया और आपके सामने एक मैसेज आ गया, congrats Subhash, your paytm hdfc bank card is here. Card पे क्या नाम चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे Subhash Yadav चाहता हूँ। अगर आप और कुछ चाहते हैं तो आप कर लीजिएगा, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो ऑटो फिल है, आप जो है उसी को रहने दीजिएगा। दो ऑप्शन दिए, आप यहाँ पे डेबिट कार्ड से जो है HDFC bank verify करेंगे या अगर आप चाहे तो नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं नेट बैंकिंग के ऊपर क्लिक करूंगा। HDFC bank के जो है कस्टमर है तो आपके पास जरूर उसकी आईडी होगी, तो यहाँ पे देखिए मैं डाल देता हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ पे एक चेक बॉक्स दिख रहा है, आप उसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे। यहाँ पे राइट क्लिक करूंगा, उस कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो चीजें आपसे मांगी जा रही है, या तो आपके पास HDFC में I P I N जो है लगता है आपके पास ये होना चाहिए, या तो आपके पास जो है पासवर्ड होना चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पे देखिए पासवर्ड डालूंगा। जैसे ही पासवर्ड डालेंगे आपको यहाँ पे सिम के ऊपर यहाँ से क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे वेरिफिकेशन करेंगे को यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप का ऑप्शन आपके सामने हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आप application hi Subhash your card with activate subject to feature bank verification. तो यहाँ पे जो है HDFC bank आपका जो एप्लीकेशन है उसे वेरिफिकेशन करेगा। वेरिफिकेशन करने में आप 4 से 5 दिन का जो है समय लग जाएगा। अभी देखिए कार्ड यहाँ पे ऑफर हुआ है, आज का जो वीडियो बना रहा हूँ। एप्लीकेशन नंबर आप यहाँ से देख सकते हैं, आप जो इसे ट्रैक भी कर सकते हैं। आपका जो है वेरिफिकेशन किया जाएगा, 3 टू 5 वर्किंग डेज में होगा। उसके बाद जो है आपका कार्ड इश्यू हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी काफी अच्छी लगेगी। फिर भी अगर आपको कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा एक जेन्युइन रिप्लाई देने की।